धर्ती के घूमने की वज़े से पैदा होने वाले सेंट्रिफ्यूगल और सेंट्रिपीटिल बलों का धर्ती की हर वस्तू पर अलग-अलग असर पड़ता है इस धर्दी के जीवों पर काम करने वाली शक्तियां हर अक्षांश या लारिट्यूट पर अलग अलग तरह की होती है आप जमीन के एक टुकड़े पर रहते हैं अपना खुद का खाना अगर खाते हैं तो एक महीने के भीतर आप अपने शरीर की सेहत में एक जबर दस्त बदलाव देखेंगे योग में भुजन के बारे में एक निर्देश है एक इंसान एक दिन में जितनी दूरी तै कर सकता है एक दिन में आप जितनी दूरी चल सकते हैं आपको उसी दूरी की रेडियस में पैदा होने वाला खाना खाना चाहिए आपको खुद से बहुत दूर उगा हुआ भोजन नहीं खाना चाहिए क्योंकि जो शरीर आपने धारण किया है वो मूल रूप से इस धर्ती का ही एक टुकडा है अगर ये इस धर्ती का एक टुकडा है और अगर आप उसी जगा का भोजन खा रहे हैं और आप वहीं रह रहे हैं तो आपका शरीर और उस जगा के बीच लगातार एक समवाद होता रहता है ये मत सोचेगा कि ऐसा सिर्फ एक तालमेल आ जाने के बाद ही होता है आज भी जैसे आप यहां बैठे हैं अगर आप इस जगा पर बैठे हैं तो आपका शरीर और ये धर्ती प्रिथवी का ये हिस्सा जिस पर आप बैठे हैं इसमें एक निरंतर गहरा समवाद हो रहा है यही वो वज़ा है कि प्रिथवी के संपर्क में रहना हमारे स्वास्थ और खुशाली का एक बहुत ही महत्ववून हिस्सा है योग केंद्र में अगर कोई स्वस्थ नहीं है तो हम हमेशा लोगों को बगीचे में काम करने के लिए कहते हैं तक ही वो धर्ती के संपर्क में रहें प्रिथवी के संपर्क में रहने के इस तरीके को आज आधनिक स्पा ने मिट्टी के स्नान या मढबात मना दिया है खैर आपको किसी ना किसी तरह जुडे रहना चाहिए चाहे आप जैसे भी जुडें या तो मिट्टी से स्नान करके या जमीन पर काम करके किसी भी तरह या फर्ष पर सो कर चाहे आप जो भी कर सकें मूल रूप से आप संपर्ग में रहने की कोशिश कर रहे हैं और भोजने के लेंदेन हैं जो पृत्वी में धा आप उसे शरीर मिले जाते हैं ये सबसे अच्छा काम तब करेगा जब ये उस टुकड़े या पृत्वी के उस क्षेतर से आए जहां आप रहते हैं तो आम तवर पर ये बताया जाता है कि आप दिन में जितना चल सकते हैं उतनी दूरी की रेडियस के क्षेतर से आपको खाना खाना चाहिए यानि अगर आप अपने खेत में खाना उगाते हैं और खाते हैं तो आप देखेंगे एक महीने के समय में मालीजे आप जमीन के एक टुकड़े पर रहते हैं अपना खुद का खाना उगा कर खाते हैं तो एक महीने के भीतर आप अपने शरीर की सेहत में एक जबर दस्त बदलाव देखेंगे। मैं कहूँगा, अगर ये किया जाए, ये एक सरल काम किया जाए, तो मुझे लगता है कि इस धर्ती पर कैंसर की घटनाओं को 50% से 60% तक कम किया जा सकता है। मैं इस पर कायम रहूँगा, मुझे पता है, मेडिकल, समाज, इसका मजाक उड़ाएगा, पर मैं इस पर 100% कायम हूँ, कम से कम 50% कैंसर की घटनाओं को कम किया जा सकता है। अगर हम उस धर्ती के संपर्क में हैं जहां हम रहते हैं और वहीं का भोजन खाते हैं, ना कि कहीं और का, सवाल है कि अगर हम धर्ती के एक हिस्से में हैं, तो क्या आकाशिय जामिती हम पर एक खास तरीके से काम करती है। विशाल मानव सिस्टम के काम करने का तरीका या गहन मानव सिस्टम ये कैसे काम करता है? बिल्कुल जगह का इस पर बिल्कुल असर पड़ता है, जगहोंने अलग बना देती हैं. जैसा कि आपको पता है, ऐसा हर जीव के साथ होता है. वो पेड़ और पशुपक्षी, जो दक्षन भारत में बड़े आराम से रहते हैं, वो न्यूव यॉक स्टेट के आसपास या दुनिया के दूसरे हिस्सों में मुर्जा जाएंगे. क्योंकि जीवन यहां अलग तरीके से विक्सित हुआ है, यह सिर्फ मौसम की बात नहीं है, यह सिर्फ मौसम और धूप या ठंड की मात्रा की बात नहीं है. हाँ उन चीजों का भी काफी असर पड़ता है पर जीव कैसे विक्सित हुए हैं जैसे भी हुआ हुए हैं वो तरीका उस जगा से जुड़ा हुआ है ये एक सच्चाई है मानुशास्त्र एंत्रपोलोजी से इसे मानिता मिल चुकी है कि जब लोगों की एक खास तरह की नसल धर्टी के एक हिसे से एक बिलकुल अलग हिसे पर गई तो उनके शरीर की कई नसलिये विशेशताएं धीरे धीरे बदल गई और समय के साथ एक स्पष्ट बदलावा गया था इतना बदलाव की कुछ समय बाद पहचानना मुश्किल था कि वो पहले कैसे थे एक खास समय के बाद उदारन के लिए भारत में लंबे समय से कई नसलों का मिलन होता रहा है पर आप देखेंगे कि इसके प्रत्वी पर इस जगा पर होनी की वज़े से हालंकि तापमान मौसाम इन सब चीजों का असर होता है पर इसके अलावा उनके इस तरह के भोजन खाने से धर्थी पर वो कौन सी जगा पर थे इन चीजों से उनका शारिरिक रंग रूप कैसे बदला है और वो कैसे पूरी तरह से बदल गए है ये काफी आविश्वसनी है तो मौसम से भोजन से लारिटूट से फर्क पड़ता है क्योंकि धर्थी के घूमने की वज़े से पैदा होने वाले सेंट्रिफ्यूगल और सेंट्रिपीटल बलों का धर्थी की हर वस्तूपर अलग-अलग असर पड़ता है इस धर्थी के जीवों पर काम करने वाली शक्तियां हर अक्षांश या लारिटूट पर अलग-अलग तरह की होती है इस अधार पर उनके प्रभाव से शरीर कैसा आकार लेता है और उसकी वज़े से उस आकार और रूप के कारण जैसा ये ड़ल जाता है उसमें अलग-अलग तरह की योग्यताएं आ सकती है ये एक दुर्भाग्य है कि कुछ लोग हर फर्ख के अधार पर दूसरों के साथ भेदभाव करने लगते हैं वरना अगर आप उन फर्खों को ध्यान से समझें कि धर्थी ने कितने अलग-अलग तरह के जीव पैदा किये हैं जैसे कि इसने किये हैं यहां तक कि धर्थी ने अलग-अलग तरह के इनसान पैदा किये हैं जो कि इसने की हैं, तो ये अद्भुत और अविश्वस नहीं है, और इस बारे में जानने के लिए कितना कुछ है, पर ये जरूर है कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में होने से शरीर की योग्यता अलग होती है, ऐसा नहीं है कि अगर आप एक जगा से दूसरी जगा चले होंगे, सिर्फ इसलिए कि भावगोलिक रूप से अब आप बिलकुल अलग जगा पर हैं, इसका अनमान लगाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि इतना सारा सांस्कृतिक प्रभाव और दूसरे इतने सामाजिक प्रभाव इतने बड़े हैं, और ये इतने मिले जुले हैं, क इससे पहले कि वो यातराइं की गई थी, जैसे कि हम आज कर रहे हैं, तो आप साफ साफ ये अंतर देख पाते कि प्रभी ने अलग-अलग हिस्सों में कैसे अलग-अलग तरह के जीव पैदा किये थे, ऐसा हर जीव के साथ हुआ है, और बेशक इनसान के साथ भी,